पूर्व प्रदेश अध्यक्ष नंद कुमार साय बीजेपी को जटका देते हुए कॉंग्रेस में शामिल हो गए है नंद कुमार साय को खुद मुख्यमंतरी भुपेश भगेल ने कॉंग्रेस की सदस्यता दिलाई है नंद कुमार साय के कॉंग्रेस में शामिल होने के बाद सीएम भुपेश भगेल ने ट्वीट करते हुए लिखा कि जुड़ा हाथ से हाथ मिला आपका साथ भरोसे के साथ जारी है आदिवासी हित की बात स्वागत और अभिलंदन डॉक्टर नंद कुमार साय जी का हाथ से हाथ जोड़ो जारी है कॉंग्रेस में शामिल होने से पहले नंद कुमार साय ने अपने स्तीफे में आरोप लगाया था कि बीज़ेपी नेता ने उन पे जूटे आरोप लगा कर उनकी छवी कराब करने की कोशिश कर रहे हैं मैं बहुत भैभी भयाकरांत और एक तरह से ब्यथित हूँ जिस पार्टी को मैंने अटल जी से ले करके अभी तक लगातार मजबूत करने की कोशिश की वो उनके कारकरता भी दुखी कर दिये गये हैं कि मेरे फोटों के साथ वो कहीं दिखना जाए मेरे साथ नहीं दिख ज मैं ने निर्णे किया है कि अब भारती जनता पार्टी के प्राथमिक सदस्यता और सारे पदों से जिसमें भी मुझे रखा गया है उससे मैं इस्ठीपा देता हूँ और इतने दिनों तक मैं रहा जो संगठन में लोग हैं उनको कहता हूँ कि आप पार्टी को ठीक से बीजेपी का वरिष्टा दिवासी नेता कि कॉंग्रेस में शामिल होने के बाद सियासी हलचल तेज हो गई है और बीजेपी की भी इस मामले पर प्रतिक्रिया सामने आई है नेता प्रतिपक्ष की हैसे से भी उन्होंने काम किया तो जो दाइत्व पार्टी ने दिया पार्टी ने सम्मान दिया उसके बाद भी उन्होंने अपना निड़ना लिया है एक बड़ी शनेता हैं खानिती में सब कुछ जानते समझते हैं तो मैं तो यही कहूंगा एक नए चोड़ा है और 40-50 साल का मेहनत तबस्या छोड़के जा रहे हैं तो निसी तुरूप से आज BJP की तरफ से मैं ही कहूँगा कि मेरी सुपकाम नहीं चत्यसगर की सियासत का बड़ा आदिवासी चहरा माने जाने वाले नंद कुमार साय तीन बार के विधायक और पांच बार सांसद रह चुके हैं और नंद कुमार साय साल उनने सु सततर में पहली बार अविभाजित मध्यपरदेश की विधानसभा के लिए निर्वाजित हुए थे इतना ही नहीं वो मध्यपरदेश के विभाजन चत्यसगर राज्य के गठन से तीन बार विधायक भी रहे हैं